बंदे मत्रा, डे मित्ला, डे जानकी, नमस्कार दोस्तो, मैं प्रीता मिश्रा, हमारे आज के नई वीडियो में मैं आप लोग का हर्दिक स्वागत करता हूँ, दोस्तो आज मैं जिस पोट को लेके आया हूँ, वो है हमारा नुट्रलाइट फाइबर, जो एक बहतरीन और्ग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकों ज़रूद प्रेस करें ताकि आपके पाश हमारा नई से वीडियो पहुंच सके दोस्तो और एक बात करना चाहूंगा, आप लोग हमारे वीडियो को पूरा देखिए, समझिए कि है क्या चीज कैसे इस्तमाल करता है, आज दोस्तो च चलिए बात करते हैं, नुटलेट फाइवर एक ऐसा पूरट है, जो हमारी बोडी की पाचन सक्ती को मजबूत करता है, जबकि यह हमारी बोडी में किसी भी तरह का पौशन नहीं देता है, लेकिन यह हमारी पाचन क्रिया में एक महत्पुन भूमिका निवाता है, हमारी बो करता है, अगर आज अगर हमारी बोडी में बोडी में बोजन जाधा तर लोगों को नहीं पाश पाता है, इसकी असली वज़ा यही है कि हम भोजन में फाइवर की मात्रा ज्यादा लेते हैं तो इसका कोई भी सैट इफिक नहीं होता है, असानी से पाचन क्रिया को और भी होगी है, और उसको भोजन पचाने में बहुत ही टाइम लग जाता है, जिस वाज़र से हम बीमार होते हैं, अगर हम ज्यादतर फासफूड और वाइली बोजन खाते हैं, तो हमें फाइवर की मात्रा ज्यादा लेनी हो चाहिए और जिसे हमारा पाचन अच्छा बना रहे, अब भोजन में से तो ज्यादतर लोग फाइवर की मात्रा नहीं ले पाते हैं, तो उन लोगों को क्या करना चाहिए, उन लोगों के लिए एम वे नुटलाइट फाइवर बहुत ही उप्योगी है, जो हमारे खाने में असानी से पचाता है, और हमारे पाचन सक्तिकों भी ब होुखता है, और हम जो हैं, फाइवर के फाइदे के बारे में बात करते हैं, यें चैन को बहुत करतना करता है, ये हमारे पेट के लेडे बी होने से भी बजाता है, यह पेट में कैंसर की वीमारी हो जाने पर उसे लडने में भी मदद करता है यह लीवर में जम्में यह फेट को दूट करता है M.O.A. Nutilite Fiber हमें लीवर ज्यादा मध्याता है एक दीन में 38 फाइवर लेटाने में इसके बारे में आप लोगों से बाते कर लेता हूं तो हमें एक दीन में 38 फाइवर लेना चाहिए यह नो शेव बारा कटोरी दलिया के बरावर होता है एक दीन में आप नो शेव नहीं खा सकते हैं मालेज़े हम आज के डेट में शेव आपको 200 रुपया किलो है और एक दीन में नो शेव इन पॉसीवर है दोस्तों खाना नो से कोई नहीं खाता नहीं कोई बारा कटोरी दलिया खा पाता है तो 38 फाइवर जो है हमारे नो शेव बारा कटोरी के ब्रावर होता है कि मुए नोटलाइट फाइवर हमें लगवाग एक स्कूप डेली लेना चाहिए जिसे हमारी पाचन शक्ति अच्छी बना रहे दोस्तों पहले क्या होता है कि उनको कभजियत की विमारी होती थी वह एक इस अब गोल लेते थे पहले हरा डबा में आता था पहुंच आपको मिलाई तके नजीएंब जुद लिए लता है कि दोस्तों आप जो भी इसे गोल इस तंग में और करतें हैं आफ लोग घंन 운동 को अवे फैरते हैं तो थोत थोर दिए और आपने आप नीचे जंग जाता है आम क्या करते हैं लेकिन पूरा का पूरा पानी में मिल जाता है तो कोडिया हम एक स्कूप याप डालते हैं पानी में अच्छा से प्रेस्ट मिलाते हैं दोस्तों विश्वास मनिये आपको ट्रांस्प्लेट जैसा पाले जैसा पाणी उसे तर्णस्प्लेट आपको दिखतर रहेगा और पर पूरा पाणी मिल जाता है कहा है और पीने के बाद लगाता इस्तमाल करने वाद इनको कव्याइद यादी बीमारी आक को बिशाष मांगे आप ठीक हो जाता है दोस्तों यह था हमारे पर के बारे में और अदिक चाहिए या पर जबन करते हैं तो मेरा नंबबर हम आपको शेर करते रहे हैं कौमेंट बो頂सिंड में में और डाल दुश्टो में ऐसा तो आज कर ले रहा हूं आपके सामने में एक बेतनी पड़को लेके तो आज मैं जा रहा हूं ठैंकी हूँ धन्य बाद हसते रही है ख्रिकलागाते रही है बंदे मत्रम जै मितला जै जानकी